mind कंट्रोल और सक्सेस का एक बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत ही पावरफुल सीक्रेट मैं आज से शेयर करने वाला हूँ आपको। तो भी ये जो mind का मूवमेंट है इसको पहचानना होगा। हम सबके पास अपनी खुद की लिस्ट होती है कि हमको क्या क्या करना है। आपने अपनी बनाई होगी, अगर नहीं बनाई है तो ज़रूर बनाइएगा। इसको कुछ लोग टू do list बोलते हैं, कुछ लोग गोल बोलते हैं, कुछ लोग एम बोलते हैं, कुछ लोग पर्पस बोलते हैं। लंबी बकेट लिस्ट होती है। हम नॉर्मली mind कंट्रोल के बारे में सोचते नहीं हैं। कहीं आपने सुना होगा, कहीं पढ़ा होगा कि mind को कंट्रोल करना चाहिए। ऑब्वियसली सक्सेसफुल होने के लिए, चाहे करियर में, चाहे Business में, चाहे आपकी अपनी पर्सनल ग्रोथ में, या अगर आप स्पिरिचुअली बहुत आगे बढ़ना चाहते हैं, आप अपने आप को स्पिरिचुअली एनलाइटन करना चाहते हैं, तो भी आपको mind कंट्रोल सीखना होगा। अब बहुत डिफरेंट नहीं है। एक आदमी अगर कोई Business करने की कोशिश कर रहा है, अपने करियर में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है, या एक साधु बनना चाहता है, spiritual गुरु बनना चाहता है, उसको कट शॉर्ट करिए। उसको दस होनी चाहिए, कम से कम एक साल के लिए दस से ज़्यादा नहीं रखनी चाहिए। जितनी कम से कम होगी उतना जल्दी से जल्दी और उतना ज़्यादा बड़े चांसेस होते हैं कि आप उसको अचीव कर पाएंगे। लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कोई और चीज़, उसको हम लोग बोलते हैं क्या क्या नहीं करना है, कौन कौन सी चीज़ों से आपको अपने आप को दूर करना है। ये बहुत ट्रिकी है, ये बहुत सिंपल है लेकिन ये बहुत ट्रिकी है। इसको एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपसे कुछ और शेयर करना चाहता हूँ। एक छोटे बच्चे में और एक बड़े आदमी में क्या डिफरेंस होता है? एक छोटे बच्चे का ब्रेन बन रहा होता है और चूंकि ब्रेन में बहुत ज़्यादा इंटेंस एक्टिविटी होती है इसलिए बहुत अवेयरनेस होती है। एक बच्चा हाइपर अवेयर होता है, हाइपर एक्टिव होता है। एक स्टडी के हिसाब से एक छोटे बच्चे की जो अवेयरनेस होती है एक बड़े आदमी के कंपैरिजन में इतनी ज़्यादा होती है कि एक आदमी को तीन चीज़ों का मिक्सचर होगा तब जाके एक छोटे बच्चे के साथ वो कम्पीट कर पाएगा अवेयरनेस में। एक तो उसके पास ढेर सारा कॉफ़ी होना चाहिए, बहुत स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी पिया हो तो अवेयरनेस बढ़ जाती है। कहीं नए शहर में गया हो तो नए शहर में हमारी आंखें चकाचौंध हो जाती हैं, और किसी से बहुत प्यार करता हो, ये तीनों चीज़ों का मिक्सचर कर दीजिए, मतलब बहुत ज़्यादा अवेयरनेस होता है तब जाकर के बच्चे की नॉर्मल अवेयरनेस के बराबर कर पाता है। लेकिन एक ख़ास चीज़ है कि बच्चा किसी भी चीज़ को करके अचीव नहीं कर पाएगा, अपने पर्पस को या गोल को अचीव नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो अवेयरनेस उसको डिस्ट्रैक्ट करती रहती है। छोटे बच्चे का मन किसी एक जगह पर टिकता नहीं है, वो कभी कुछ ट्राई करेगा, कभी कुछ खेलेगा, कभी कुछ खेलेगा, किसी काम को प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा, किसी गोल को अचीव नहीं कर पाएगा। उसके लिए उसको बड़ा होना पड़ेगा। तो बड़े आदमी के mind में क्या होता है, वही जो छोटे बच्चे के mind में होता है, लेकिन उसमें ढेर सारे स्कार्स बन जाते हैं। स्कार्स मतलब कंट्रोल्स। जब एक आदमी अपने आप को बोलता है नहीं नहीं मुझे फोकस करना है, आज पढ़ाई करना है, आधे घंटे पढ़ाई करना है, पढ़ाई करना है, तो जितना देर आप अपने आप को फोकस करते हैं उतना देर तक आपके ब्रेन में हल्के हल्के पतले पतले स्कार्स बनते हैं। वो उस जगह से अवेयरनेस को रिलीज़ नहीं होने देते हैं जहाँ जहाँ स्कार होता है। तो एक एडल्ट जिसने अपने mind के साथ काम किया है, जिसने फोकस किया है, उसके ब्रेन में ढेर सारे स्कार्स होते हैं। जितना ज़्यादा ब्रेन में प्रैक्टिसेस होती हैं, उतना ज़्यादा वो फोकस कर पाता है। तो आप समझें डिफरेंस एक बच्चे में और एक बड़े में। बच्चा बहुत इंटेलिजेंट होता है, लेकिन जब तक उसने अपने mind को रेगुलेट करके, कंट्रोल करके उस फोकस को एक जगह लगाना नहीं सीखा है, तब तक वो सक्सेस की किसी भी चीज़ को अचीव नहीं कर पाएगा। आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं, सक्सेस काफ़ी अलग है किस चीज़ से, जो आपके पास अभी है। सक्सेस आपके पास नहीं है, लेकिन जो चीज़ है वो है एक सर्वाइवल इंस्टिंक्ट। आप ही के पास नहीं, सभी जीव जंतुओं के पास है। एक कॉकरोच के पास, एक मच्छर के पास, एक कुत्ते के पास, एक छिपकली के पास, सबके पास है। उसके पास आप जाएंगे तो खटखट भाग जाएगी। सांप के पास बहुत है, ऐसे ही आपके पास भी है। इसको सर्वाइवल इंस्टिंक्ट बोलते हैं, सेंसुअलिटी बोलते हैं, mind की सेंसिटिविटी, जिसमें कि वो हर चीज़ के प्रति बहुत स्ट्रांगली अवेयर होता है, हाइपर विजिलेंट होता है। और उस हाइपर विजिलेंट की वजह से, थैंक गॉड वो हाइपर विजिलेंट है, तभी वो सर्वाइव कर पा रहा है, नहीं तो कोई अटैक करेगा खा जाएगा। सक्सेस वो चीज़ नहीं है, सक्सेस सर्वाइवल से अलग है। एनिमल्स तो सक्सेस के बारे में बहुत सोच भी नहीं पाते, क्योंकि उनको अपना पेट पालना होता है और ज़िंदा रहना होता है। आदमी सोच पाते हैं। अब तीसरी पॉइंट आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि आम तौर पे आम आदमी के पास इस तरह की अवेयरनेस नहीं होती। अवेयरनेस बच्चों की होती है, बट जैसे जैसे वो चाहता है फोकस करना या mind का डिस्ट्रैक्शन ना करना, वो नहीं होता, क्योंकि उसने प्रैक्टिस नहीं किया है। और उसने प्रैक्टिस क्यों नहीं किया? क्योंकि कभी उसको ज़रूरत नहीं पड़ी। इसीलिए आदमी अपने mind को ढेर सारे लिस्ट में डालते हैं कि मुझे ये अचीव करना है, ये गोल पाना है, ये गोल पाना है। लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ भूल जाता है कि वो कौन कौन सी चीज़ नहीं करना है, वो भूल जाता है। अभी एक हमारे मित्र हैं, अच्छे क्लोज़ फ्रेंड हैं, उन्होंने अपना Business चालू किया है और दो ढाई साल में माशाल्लाह काफ़ी अच्छा सक्सेस हासिल कर लिया है, लेकिन बहुत दुखी हैं और बहुत परेशान हैं। वाइफ से आए दिन लड़ाई होती रहती है, हर रोज़ शाम को जा कर के कहीं ना कहीं ड्रिंक करते रहते हैं। कुछ दिन पहले तो मैंने सुना था कि इतनी ज़्यादा लड़ाई हो गई थी कि उन्होंने दस दिन तो जाकर किसी होटल में रहे, बहुत परेशान थे वो, सुसाइड करने की हालत में आ गए थे। तो एक तरफ सक्सेस हो गई, लेकिन दूसरी तरफ जो चीज़ नहीं करनी चाहिए थी वो लिस्ट नहीं किया। मैं ये नहीं कहूँगा कि उनको शराब नहीं पीना चाहिए, उनको लड़ाई नहीं करना चाहिए, उसके बहुत पहले बहुत सी चीज़ें हैं जो उनकी लिस्ट में नहीं के लिस्ट में होनी चाहिए, क्या क्या चीज़ें नहीं करनी है। बिकॉज सक्सेस, चाहे आप पैसा कमा लें, चाहे आपका नाम हो जाए, चाहे आपका बहुत बड़ा Business हो जाए, अगर आप अपनी लाइफ को एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं तो सक्सेस किस नाम की। और उससे भी पहले अगर आप अभी सक्सेसफुल नहीं हुए हैं, आपको सक्सेसफुल होना है, तब भी एक लंबा रास्ता है जहाँ पर आप हैं और जहाँ पर आप पहुँचना चाहते हैं। मान लीजिए अभी आप कल आपका एग्ज़ाम है और आज आपको बहुत पढ़ाई करनी है, तीन चार घंटे पढ़ाई करनी है, और जैसा कि आपने डोपामिन वाले वीडियो में देखा था ना, कोई भी चीज़ को पढ़ाई करना जो चीज़ बहुत बहुत इंटरेस्टिंग नहीं लगती, जो बहुत बोरिंग लगती है, अगर उसको करना है और उसके बीच में मान लीजिए आपने पढ़ाई शुरू किया, पंद्रह बीस मिनट आधे घंटे पढ़ लिया और उसके बाद थक गए हैं, तो थोड़ा सा मन करा है कि कुछ एंजॉय कर लें लाइफ को, थोड़ा सा थोड़ा सा मन करा रिलैक्स कर लें, आराम कर लें, तो गए अपना एक वीडियो गेम उठा लिया, थोड़ा सा वो खेल लिया, या एक यूट्यूब का वीडियो देख लिया, या नेटफ्लिक्स खोल लिया, या कुछ ऐसे टाइम पास कर लिया, लेकिन आपको पता नहीं चला कि आपने अपने ब्रेन में बाढ़ कर दी। बाढ़ किस चीज़ का? डोपामिन का। बिकॉज वो mind जो फोकस कर सकता था, उस mind को आपने वीडियो गेम, मूवीज़ और ऐसी किसी भी चीज़ के साथ जिसके साथ उसको बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, डोपामिन का गश करा दिया और वो ब्रेन एकदम थक गया है। इसीलिए आपको लिस्ट करना होगा, एक तरफ तो क्या-क्या करना है वो तो क्लियर है, क्या-क्या नहीं करना है। एग्ज़ाम के टाइम पर वीडियो गेम नहीं देखना है, एग्ज़ाम के टाइम पर आपको वीडियोस नहीं देखना है, एग्ज़ाम के टाइम पर आपको नेटफ्लिक्स नहीं देखना है। या अगर मैं उन डॉक्टर साहब की जगह मैं अगर हूँ तो मैं किसी और के बोले से नहीं, मैं खुद के अपने प्रिंसिपल से जो कि मैं ऑलरेडी करता हूँ कि मैं ड्रिंक नहीं करूँगा। जब भी मेरी वाइफ और मेरे बीच में बहस होगी तो एक पॉइंट के बाद मैं अपने आप को शांत करके उसको सुनना चाहूँगा या बाद में उस चीज़ पर बात करूँगा। ऐसे ढेर सारे टू डू लिस्ट होने चाहिए। मेरे रात को ट्रैवलिंग के टू डू लिस्ट हैं और what not to do list होना चाहिए, मतलब क्या-क्या करना है और क्या-क्या नहीं करना है। हम सबके पास बहुत लिमिटेड टाइम है, बहुत लिमिटेड mind है और बहुत लिमिटेड पैसा है। ये मान के चलिए आपके पास बहुत कम पैसा है। अभी मैं अमेज़ॉन की एक सीरीज़ बना रहा हूँ हमारे WBX के लिए, <laughs> मज़ा आ गया मुझे पढ़ के। अमेज़ॉन इस समय दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी में से एक है और जेफ बेजोस ही रिचेस्ट मैन है दुनिया के। तो आप सोचिए कैसे वो अपना पैसा खर्चा करते होंगे। मैं आपको बताता हूँ, एकदम कंजूस की तरह। बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें, बहुत महंगी महंगी चीज़ें खरीदते हैं, लेकिन फिर भी एक एक पाई पाई बचा करके वो आदमी काम करता है। तभी हमको आपको फिफ्टी परसेंट, थर्टी परसेंट, पता नहीं कितना परसेंट डिस्काउंट देता है। तो उसने क्या बताया है अपने आप को और अपनी कंपनी को, अपनी टीम को क्या बता रखा है? क्या क्या करना है वो तो क्लियर है, लेकिन क्या क्या नहीं करना है वो भी क्लियर है। उस कंपनी का बहुत क्लियर और बहुत लंबा लिस्ट है कि हम किस किस चीज, किस किस प्रोडक्ट में नहीं जाएंगे। आपको पता नहीं है, वो डाटा को यूज़ करता है स्टडी करने के लिए कि मार्केट में कौन कौन से सामान बिक रहे हैं। बाकी बड़ी बड़ी कंपनीज है, उसके कंपटीशन में वॉलमार्ट है और पता नहीं कौन कौन सी कंपनीज हैं, वो सब सामान बेच रही हैं, सब सामान का स्टॉक ला करके रखी हैं, बेच रही हैं। लेकिन अमेज़ॉन ऐसा नहीं करता है। अमेज़ॉन डिसाइड करता है कि अच्छा ये 500 सामान है, इन 500 में से उसके डाटा के हिसाब से उसको बहुत बहुत ज़्यादा डाटा पागल है वो, उसको डाटा चाहिए, डाटा हमेशा हर सेकंड चाहिए होता है, और डाटा को समझने के लिए उसने और एडवांस्ड कंप्यूटर सिस्टम लगा रखे हैं। तो वो डिसाइड करता है अच्छा चाहिए 5 है, 500 है, तो 500 में से ये 100 आइटम हम ज़्यादा बेचेंगे, इस पर ज़्यादा डिस्काउंट देंगे, और वो बाकी जो 500 में से 100 निकाल दिया, बाकी 400 बचा, 400 को हम कम बेचेंगे, उसकी इन्वेंट्री कम रखेंगे। तो वो चीज़ें नॉट टू डू या लेटर टू डू है और ये वाली ज़्यादा टू डू है। इसी तरह से अपना पूरा रिसोर्सेज निकाल निकाल करके अमेज़ॉन जैसी कंपनीज यूज़ करती हैं अपने आप को सक्सेसफुल और सक्सेसफुल करने के लिए। ऐसे ही हर spiritual टीचर ने किया है, चाहे बुद्ध हों चाहे कोई और टीचर हो। क्या किया उन्होंने? जब वो ये कहते हैं कि मैं अपने घर बार को छोड़ करके जाऊंगा, मैं meditation सीखूंगा, मैं ध्यान सीखूंगा, तो करते क्या हैं? उनकी लिस्ट है कि हम क्या क्या करेंगे। हम ध्यान करेंगे, अपने मन को ऑब्जर्व करेंगे, हम भिक्षा लेकर जिएंगे। ये तो अब उनकी लिस्ट है क्या क्या करने वाले हैं, लेकिन इससे भी लंबी लिस्ट उनकी होती है क्या क्या नहीं करने वाले हैं। अगर वो घर पे रहते हैं तो उनको अपने हस्बैंड का रोल निभाना पड़ेगा, अपने पिता का रोल निभाना पड़ेगा, अगर Business करते हैं तो Business करना पड़ेगा, और ये सारे के सारे रोल उनके mind को, फोकस को लेकर के और डेप्थ में जाने के लिए और सबकॉन्शियस में डीप में टाइप करने के लिए मुश्किल पैदा होगी। इसलिए कहानी तो सुनी होगी आपने, एक नौसिखिया साधु था जो बहुत बड़े गुरु के पास रहता था। काफ़ी साल तक रहने के बाद भी उसका mind बहुत फोकस नहीं हो पाया, तो उस गुरु को उसने भेज दिया एक राजा के पास, जनक के पास, जो कि कहने में आता है कि जनक एनलाइटेंड थे। तो जनक ने जब उनको अपने अपने महल में देखा तो उनको पहले काम दिया, कहा कि एक ये बोल है, बर्तन, उसमें ऊपर तक ब्रिम तक तेल भर दिया और कहा कि जिस तेल वाले बोल को पूरा शहर भर में घुमा लाओ। और भी एग्जाम्पल हो सकता है, एक दिया जला के दे दिया कि इस दिए को पूरे शहर भर में तुम घुमा के ले आओ, एक चक्कर काट के ले आओ, अगर वो दिया नहीं बुझेगा या ये पानी नीचे नहीं गिरेगा या तेल नीचे नहीं गिरेगा तो मैं तुम्हें सिखाऊंगा। और कहानी ये है कि वो घूम के आ गए और उनको सिखा दिया। कहानी ये भी हो सकती है कि सौ बार, दो सौ बार वो दिया बुझ गया या तेल गिर गया। इसका क्या मतलब है? वो आदमी डिस्ट्रैक्ट हो गया। जा रहे हैं मार्केट में, कहीं इधर उधर देख लिया, किसी औरत को देख लिया, किसी दुकान को देख लिया, कुछ कहीं लड़ाई चल रही है उसको देख लिया, और जैसे ही उनके दिए करके ऊपर से उनका ध्यान हटा, वो डिस्ट्रैक्ट हो गए। आपको अपने आप से पूछना है कि क्या क्या नहीं करना है। आपकी लिस्ट लंबी होनी चाहिए। जिस आदमी ने अपने आप को ये बता दिया कि मुझे ये सारे काम नहीं करने हैं, उसके लिए अपने सक्सेस के कामों के लिए बहुत एनर्जी, बहुत टाइम और बहुत पैसा भी इकट्ठा हो जाता है। ये सीक्रेट है mind को कंट्रोल करने का और अपनी सक्सेस के चांसेस को हज़ारों गुना बढ़ाने का। इसी तरह के ढेर सारी डेप्थ में, ये तो हमारे एक एक एक्सटेम्पोर वीडियोस होते हैं। अगर आप डेप्थ में हमारे अलग अलग courses को करना चाहते हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। जिन्हों का बेसिक और एडवांस कोर्स इस समय इंडिया में बल्कि पूरी दुनिया में सबसे पावरफुल courses हैं, *online* है, अपने घर पे बैठ करके करते हैं और ख़ुद को ट्रेन करते हैं spirituality के बेसिक्स और एडवांस्ड थियरी और प्रैक्टिसेस के लिए। अगर आप Business में घुसना चाहते हैं तो रिस्क लेने से पहले, कोई भी पैसा इन्वेस्ट करने से पहले आपको WBX की ढेर सारी केस स्टडीज़ और इसके अलावा जितने भी बड़े-बड़े बिजनेसमैन हुए उनकी गलतियाँ, उनकी सच्चाइयाँ, उनकी अच्छाइयाँ, उसको सीख करके तभी आगे बढ़ना है। इसके अलावा हमारी डिसीजन मेकिंग की कोर्स इतनी पावरफुल है कि मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। आजकल हम लोग एक सीरीज़ बना रहे हैं कि लास्ट पिछले 100-200 सालों में जो भी बड़ी-बड़ी एक्सीडेंट्स हुई हैं, अच्छी-अच्छी और बुरी-बुरी, उसमें से क्या-क्या डिसीजन मेकिंग के नए-नए थियरीज निकली हैं जिसकी वजह से लोगों की लाइफ में बहुत बड़ा-बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आ रहा है, वो सब सीखने के लिए आपको BDM ज्वाइन करना चाहिए। Parenting अपने आप में इतनी आसान चीज़ है नहीं। एक बार आप SPPT ज्वाइन करेंगे तो आपको लगेगा बाप रे बाप, पहले क्यों नहीं किया था। ब्रह्मचर्य के लिए SPMT है। इसके अलावा और भी बहुत से अलग अलग तरीके हैं जिसके ज़रिए आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। LIMITLESS है जिसमें आप रिलेशनशिप को बहुत गहराई से अपनी फैमिली को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, अपनी लव को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। तो ढेर सारे ऑप्शंस हैं, आप हमारे साथ टेलीमेट कर सकते हैं। आप मान लीजिए एक या दो या तीन कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंगली आपको फ़ीस की डिस्काउंट मिल जाएगी। अगर सारे कोर्स ज्वाइन करते हैं तो उसका एक अलग ही डिस्काउंट है। ये WhatsApp का नंबर है, इस पर आप कॉन्टैक्ट करके मालूम कर सकते हैं। I am waiting for you. Subscribe, comment किए जाना जाइए मत प्लीज़, मैं वेट कर रहा हूँ। मैं आपके सारे comments पढ़ता हूँ। एक भाई साहब पूछ रहे थे कि सर आप सारे comments पढ़ते हैं? मैं सारे comments पढ़ता हूँ, मैं कोई कमेंट नहीं छोड़ता हूँ।